तो आज हम बात करने वाले हैं second junior kabaddi world cup के बारे में, जो कि होने वाला है तेहरान ईरान में, जिसकी डेट आ चुकी है, जो कि स्टार्ट होने वाले है 26 फेब से और होंगे ख़त्म 5 मार्च को। एंड इसमें काफ़ी सारी teams all around the world participate करने वाली है, बट जो हमारी स्पेशल नज़रें रहेगी, जो हमारी खास नज़रें रहेगी, वो रहेगी ईरान के ऊपर, जो कि लास्ट टाइम की चैंपियन रह चुकी है junior kabaddi world cup में। एंड सेकंड जो आई थी उस टाइम पर कीनिया, इस पर भी हमारी नज़र रहेगी, साथ में पाकिस्तान एंड बांग्लादेश जो कि थर्ड रही थी लास्ट एडिशन के अंदर। हाँ, अब आप सोच रहे होंगे कि इंडिया कहाँ थी इसके अंदर, तो इंडिया उस टाइम पार्टिसिपेट नहीं कर पाई थी कुछ रीजन की वजह से। इसी जूनियर वर्ल्ड कप के लास्ट एडिशन से ही तीन ईरानी प्लेयर आपको देखने को मिले थे पीकेएल के अंदर, जिसके अंदर थे हमारे आमिर हुसैन बस्तामी, मोहम्मद रेजा शादलू और रेजा मीर बगेरी। ये जो तीनों डिफेंडर थे, ये थे सारे ईरान के जो लास्ट एडिशन में खेले थे junior kabaddi world cup के अंदर, और उन्होंने काफ़ी अच्छा अपना गेम दिखाया था। एंड पीकेएल के अंदर आप देख सकते हो कितना अच्छा इन्होंने इस बार गेम दिखाया था। बट हमारा जो मेन फोकस है इंडियंस का, वो होगा हमारी इंडियन टीम के ऊपर, जिसकी लिस्ट आ चुकी है। तो ए के एफ आई ने कुछ 32 प्लेयर्स को सेलेक्ट करा था इंडिया कैंप के लिए, जिनका कैंप चल रहा था गांधीनगर गुजरात के अंदर, जहाँ पर सेंटर है साई का, वहाँ पर इनका कैंप चल रहा था। एंड उसमें से कुछ 15 प्लेयर्स अलग निकाले गए हैं जो कि रिप्रेजेंट करेंगे इंडिया को आगे junior kabaddi world cup के अंदर। तो जो 15 प्लेयर है उनमें से 12 जो प्लेयर है वो फिक्स प्लेयर्स हैं, जो बाकी 3 प्लेयर्स हैं वो है हमारे रिजर्व प्लेयर। अगर किसी को इंजरी होती है, फिर कुछ भी डॉक्यूमेंटेशन की वजह से कोई दिक्कत होती है तो उनको रिप्लेस कर दिया जाएगा। तो ऐसे हैं यहाँ पर 15 प्लेयर्स। अब बात करेंगे हम उन्हीं 15 प्लेयर्स के बारे में और कहाँ से वो आते हैं उनके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं रेडर से कि रेडर्स कौन कौन से सिलेक्ट हुए हैं यहाँ पर junior kabaddi world cup के अंदर इंडिया टीम को रिप्रेजेंट करने वाले। तो जो पहले आते हैं हमारे सामने वो है हमारे नरेंद्र कंडोला, जय भगवान, मंजीत शर्मा, मनु देशवाल। फिफ्थ जो रेडर है हमारे पास वो है अभिजीत मलिक। एंड जो नेक्स्ट रेडर है हमारे जो रिजर्व में है दो रेडर्स, वो है प्रतीक दहिया एंड विनय रेडू। एंड वहीं बात करें डिफेंडर्स की, तो वहाँ डिफेंडर्स में आते हैं हमारे लेफ्ट कॉर्नर को संभालने के लिए अंकुश राठी, जो कि काफ़ी नामी खिलाड़ी हैं लास्ट पीकेएल से। आशीष मलिक, वो भी लेफ्ट कॉर्नर हैं। Sachin right cover, Rohit Kumar left cover, Vijayant Jaglan right cover, Yogesh Dahiya right corner. And वहीं बात करते हैं रिजर्व प्लेयर्स के अंदर, तो वहां पर है आशीष राइट कॉर्नर। अब बात करते हैं उस विषय के बारे में जो कि बहुत ज़्यादा चर्चा में इस लिस्ट के आने के बाद में, कि ये सारे जो प्लेयर्स हैं वो कौन से स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कौन सी यूनिट से आते हैं इस पूरी इंडियन टीम के अंदर। तो पहले तो आपको बता देता हूँ कि भाई अगर आगे टीम जा रही है तो वो कोई एक स्टेट के को रिप्रेजेंट नहीं कर रही है, वो कर रही है पूरी एक इंडिया टीम को। तो हमें एक इंडियन टीम के पर्सपेक्टिव से देखना चाहिए, ये नहीं देखना चाहिए कि हमें कि कौन से स्टेट से हमें बच्चे ले रहे हैं, किस जगह से ले रहे हैं। ऐसा नहीं कि हमें हर जगह से लेने की जरूरत पड़ेगी, बट यही है कि जो बेस्ट है वही जाएगा आगे। तो इस चीज़ पर हमें ध्यान रखना चाहिए। तो ये जो पूरी टीम है 15 की, इसके अंदर जो 12 प्लेयर्स जो फिक्स्ड है उसके अंदर से जो हमारे सामने प्लेयर्स हैं वो है नरेंद्र खंडोला, अंकुश राठी, मंजीत शर्मा, आशीष मलिक, सचिन, रोहित कुमार एंड आपके योगेश दहिया, ये सभी प्लेयर्स आते हैं हरियाणा से। दो प्लेयर्स जो हैं हमारे मनु देशवाल और विजयंत जागलान, ये दोनों प्लेयर्स आते हैं स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया से। अभिजीत मलिक ये आते हैं हमारे उत्तर प्रदेश से। सागर कुमार ये आते हैं हमारे बिहार से एंड जय भगवान वो आते हैं हमारे राजस्थान से। तो इस तरीके से ये सारे ट्वेल्व प्लेयर्स से रिप्रेजेंट करते हैं। बाकी जो तीन रिजर्व प्लेयर है वो तीनों प्लेयर्स हैं हरियाणा से, जिसके अंदर प्रतीक दहिया, विनय रेड्डू एंड आशीष। अब मैंने जितनी पोस्ट देखी उसके अंदर मैंने ये देखा कि सब बोल रहे हैं कि ये haryana squad है, ना कि ये एक इंडियन टीम है। देखिए मेन चीज़ ये है कि जो जितना अच्छा होगा वही आगे जाएगा। ऐसा नहीं है कि हमें हर स्टेट से एक बच्चा लेना कंपलसरी है। एंड काफ़ी ऐसे गेम्स हैं जिसके अंदर हरियाणा डोमिनेट करता है। अगर आप पिछले रिकॉर्ड देखेंगे कि तो हरियाणा का काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है kabaddi के अंदर, काफ़ी अच्छी पकड़ है kabaddi के अंदर। एंड बाकी बात है कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी इंडिया के अंदर भी काफ़ी प्लेयर्स हैं हरियाणा के ही हैं। चाहे बात करें इंडियन रेलवेज़ की या फिर किसी भी सर्विस की, उसके अंदर हरियाणा के प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा हैं। तो ऑल ओवर जो क्राउड है kabaddi के अंदर वो हरियाणा का बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए डोमिनेट है हरियाणा kabaddi के अंदर। तो इस वजह से हरियाणा के प्लेयर्स ज़्यादा हैं kabaddi के अंदर को देखने को मिल रहे हैं। ये डिजर्विंग है प्लेयर्स तो डिजर्व करते हैं आगे जाना। ऐसा नहीं है कि इनको ज़बरदस्ती डाला गया है कि ये बेकार प्लेयर है इनको डाल दिया गया। आप इनका अगर रिकॉर्ड चेक करेंगे, नरेंद्र खंडोला, मंजीत शर्मा, अंकुश राठी, इन सब का रिकॉर्ड अगर आप चेक करेंगे तो काफ़ी अच्छा इनका रिकॉर्ड रहा है लास्ट पीकेएल सीजन के अंदर। एंड बाकी जो अदर प्लेयर्स हैं हरियाणा के, इनका भी काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रहा है क्योंकि इन्होंने फेडरेशन कप के अंदर फर्स्ट पोजीशन होल्ड करी है एंड जो जूनियर नेशनल था उसके अंदर सेकंड पोजीशन होल्ड करी थी। तो अगर इतना अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं प्लेयर्स तो इनका इंडिया कैंप के अंदर सिलेक्शन होना बनता है एंड आगे इंडिया को रिप्रेजेंट करना बनता है। इसके ऊपर हम कोई भी डाउट नहीं कर सकते हैं। तो kabaddi जो है पॉपुलर है इंडिया के अंदर, बट वो ऑल ओवर इंडिया के अंदर इतना पॉपुलर नहीं है। अभी भी नॉर्थ ईस्ट की या फिर अगर आप जम्मू कश्मीर साइड या फिर लद्दाख साइड जाओगे तो वहाँ पर इतनी पॉपुलर नहीं है अभी भी टाइम में kabaddi. तो अभी इसको और भी ज़्यादा टाइम लगेगा कि ऑल ओवर इंडिया में अच्छे से पॉपुलर होने में, अच्छे से कॉम्पिटिशन देने में। जैसे लाइक वहीं बात करें फुटबॉल की, तो फुटबॉल भी एक साइड ही ज़्यादा पॉपुलर है। जैसे लाइक नॉर्थ ईस्ट साइड में बहुत ज़्यादा पकड़ है फुटबॉल की, ठीक है। तो उस तरीके से ही kabaddi का है, kabaddi का नॉर्थ साइड में पकड़ अच्छी है, इसलिए kabaddi में प्लेयर्स हरियाणा के आपको ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। तो इस पर हमें इतना डाउट नहीं करना चाहिए। बाकी हमें पूरी प्रेयर करनी चाहिए एंड अपना पूरा सपोर्ट देना चाहिए अपनी इंडियन टीम को कि वो वहाँ पर जाए एंड वर्ल्ड कप को जीते। लास्ट टाइम वो खेल नहीं पाए थे कुछ रीज़न की वजह से, बट इस साइड अगर जा रहे हैं तो उन पर हमें शक नहीं करना चाहिए, कोई डाउट नहीं करना चाहिए, उनको हमें फुल सपोर्ट करना चाहिए। तो इतना ही था इस वीडियो के अंदर। वीडियो पसंद है वीडियो लाइक जरूर कर देना। अगर आपको कोई भी कमेंट हो या कुछ आप पूछना चाहते हैं या फिर आप कुछ वीडियो के बारे में बोलना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। बाकी हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, हमारे इंस्टाग्राम फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching this video, see you next time, bye bye.